Gail india का शेयर नतीजों के बाद चढ़ा। ब्रोकरेज फर्मों से जाने स्टॉक को बेचें या खरीदे। Gail india पर मॉर्गन स्टैनली ने ओवरवेट रेटिंग देकर इसके शेयर का लक्ष्य एक सौ उनतालीस रुपये तय किया है। ब्रोकरेज का कहना है कि गैस ट्रांसमिशन वॉल्यूम देखने को मिली है। वहीं पेट्रोकेमिकल्स में अपसाइड रिस्क नजर आ रहा है। ब्रोकरेज का कहना है कि जैसे जैसे गैस की कीमतें गिरती हैं और पाइपलाइन शुल्क बढ़ता है, बढ़त बनी रह सकती है। Gail india Gail india का वित्त वर्ष 2024 की पहली तिमाही स्टैंडअलोन नेट प्रॉफिट इक्यावन दशमलव पाँच छह प्रतिशत घटकर एक हजार चार सौ बारह करोड़ रुपए रहा है, जबकि पिछले वर्ष की पहली तिमाही में कंपनी का मुनाफा दो नौ सौ पंद्रह उन्नीस करोड़ रुपए रहा था। तिमाही आधार पर कंपनी का नेट प्रॉफिट एक सौ तैंतीस दशमलव नौ प्रतिशत बढ़ गया। क्यू चार एफ वाई तेईस में कंपनी का नेट प्रॉफिट छह सौ तीन दशमलव पाँच दो करोड़ रुपए रहा था। वहीं एफ वाई चौबीस की पहली तिमाही में कंपनी की आय बत्तीस हजार दो सौ सत्ताईस दशमलव चार सात करोड़ रुपए रही। इसमें चौदह दशमलव दो दो प्रतिशत की गिरावट आई। स्टॉक पर मॉर्गन स्टैनली ने ओवरवेट रेटिंग दी है, जबकि नोमुरा और जेपी मॉर्गन ने इस स्टॉक पर न्यूट्रल नजरिया अपनाया है। आज दोपहर बारह दशमलव दो एक बजे गेल का शेयर एक दशमलव दो छह प्रतिशत या एक दशमलव पाँच शून्य रुपये ऊपर चढ़कर एक सौ बीस दशमलव छह शून्य रुपये के स्तर पर कारोबार करता नजर आया। Brokerage on GAIL India. Morgan Stanley on GAIL India. Morgan Stanley ने Gail india पर ओवरवेट रेटिंग दी है। इसके शेयर का लक्ष्य एक सौ उनतालीस रुपये तय किया है। उनका कहना है कि गैस ट्रांसमिशन वॉल्यूम दिखी है, जबकि पेट्रोकेमिकल्स में अपसाइड रिस्क नजर आ रहा है। उन्होंने कहा कि जैसे जैसे गैस की कीमतें गिरती हैं और पाइपलाइन शुल्क बढ़ता है, बढ़त बनी रह सकती है। Nomura on GAIL India. Nomura ने Gail india पर न्यूट्रल रेटिंग दी है। इसके शेयर का लक्ष्य एक सौ पच्चीस रुपये तय किया है। उनका कहना है कि बाजार ने कमजोर नतीजे, आशावादी आउटलुक को पहले ही पचा लिया है। गैस ट्रांसमिशन टैरिफ नजर आई है। गैस ट्रांसमिशन के लिए मजबूत आउटलुक टैरिफ और बढ़ते वॉल्यूम द्वारा समर्थित है। JP Morgan on GAIL India. JP Morgan ने Gail india पर न्यूट्रल रेटिंग दी है। इसके शेयर का लक्ष्य एक सौ पंद्रह रुपये तय किया है। उनका कहना है कि गेल के नतीजे एबिटडा और पैट दोनों स्तरों पर अनुमान से चूक गए। हालिया रैली ब्रेंट की कीमतों और कमोडिटी कारोबार में बढ़ोतरी की उम्मीदों से प्रेरित रही। ट्रांसमिशन अनुमान से कमजोर रहा। पेट्रोकेमिकल्स ने एबिटडा घाटा दर्ज किया।